Welcome back to my channel. और आज हम वड़ी मेथी के साथ आपको बना के दिखाने वाले हैं। ये है moong dal vadi. इसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी अपने चैनल पे डाल चुकी हूँ, जिसे काफ़ी लोगों ने पसंद किया है और मुझे फीडबैक ये भी मिला था कि इसकी रेसिपीज़ भी दिखाइए कि और कैसे कैसे इसको हम डिफरेंट तरीके से बना सकते हैं बाकी सब्जियों के साथ। तो आज मेथी के साथ इस वड़ी को हम बनाएंगे। इसके लिए मैंने मटर भी लिए हैं, एक मीडियम साइज आलू लिया है, दो मैंने यहाँ पे मिर्च ली है। तो चलिए मेथी को पहले चॉप कर लेते हैं। और ये जो वड़ी आप देख रहे हैं, इसका जो साइज है वो थोड़ा बड़ा है, तो इसको मैं थोड़ा सा इमामदस्ते में डाल के क्रश कर लेती हूँ, यानी इसको 2 से 3 पीसेस में हम क्रश कर लेंगे और उसके बाद हम बनाएंगे स्वादिष्ट सी वड़ी के साथ methi ki sabji. सो ये देखिए, वड़ी के साथ मेथी की सब्जी के लिए मेरी पूरी प्लेट रेडी हो गई है। मैंने मेथी को चॉप कर लिया है। ये वड़ी देखिए, इसके साइज थोड़े से छोटे इमाम दस्ते में मैंने ऐसे क्रश कर लिए हैं और साथ में आलू को मैंने चॉप कर लिया है और साथ में हरी मिर्च भी रेडी है। और यहाँ पर रेडी है हमारी मसालदानी तड़का लगाने के लिए। तो जो मसालदानी की चम्मच होती है ना, उससे हमने यहाँ पे जीरा ले लिया है। उसके बाद यहाँ पर हम डाल रहे हैं थोड़ी सी हींग। उसके बाद हल्दी आधी चम्मच, मिर्च थोड़ा सा गैस मैं कम कर देती हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ हरी मिर्च और ये जा रही है हमारी moong dal vadi. methi vadi आज हम किचन में बना रहे हैं। और अब इसमें हम डालेंगे, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, आलू। के बाद इसमें हम डालेंगे मटर और अब इसमें हम डाल रहे हैं थोड़ा सा पानी, ताकि जो हमारी वड़ी है ना वो अच्छे से सीज जाए, पक जाए। और अब इसमें हम डालेंगे मेथी।
अब इसमें डलेगा नमक स्वाद के हिसाब से। इतना बढ़िया तड़का लग गया हमारा, छौंक बहुत ही ज़बरदस्त लगा है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और ये है methi vadi, आप देख रहे हैं ये वड़ी के पीसेस। तो जब आप moong dal vadi बनाते हैं ना, तो उसको इस तरह से मेथी के साथ सूखी सब्जी आप बना सकते हैं। इसकी गीली सब्जी भी आलू के साथ बहुत tasty बनती है, वो भी मैं आपको बना के दिखाऊंगी। लेकिन आज हमने अपने किचन में methi vadi बनाई है और इसको आप पराठों के साथ, रोटी के साथ, मक्के की और ज्वार की रोटियों के साथ आप इसे खाइए, बहुत यमी लगती है। और अब इसको हम ढक देते हैं थोड़ी देर के लिए। तकरीबन 3 मिनट हो गए हैं और एक बार इसको अच्छे से चला देते हैं और इसको थोड़ी देर के लिए और ढक देते हैं। और इधर मैं बना रही हूँ इसके साथ खाने के लिए मक्का की रोटी।
The meanwhile मैं यहाँ पर चेक कर लेती हूँ कि सब्ज़ी के क्या हाल चाल हैं। तो 3 मिनट पहले हमने पकाया, 2 मिनट अभी लग गए और सब्ज़ी यहाँ पर बिल्कुल चिपकी भी नहीं क्योंकि हमने पानी डाला था ना, तो बड़ी भी अच्छे से पक गई है और आलू और मटर भी अच्छे से पक गए हैं और कुल मिला के 5 मिनट के अंदर अंदर हमारी सब्ज़ी रेडी।
तो ये देखिए, ये है वड़ी, इतने अच्छे से यहाँ पे पक चुकी है और सब्जी हमारी रेडी हो गई है। तो यहाँ पे जैसे ही हमारी मक्के की रोटी तैयार हो जाती है, मैं सब्जी को इस रोटी के साथ सर्व कर देती हूँ।
और ये देखिए मेरी चपाती फटाफट से रेडी हो रही है। यहाँ पे मक्के की रोटी मैं बना रही हूँ, क्रिस्पी गर्मा गर्म, जिस पे लगा लेते हैं घी, और ये खाएंगे हम methi vadi के साथ।
मेरी मक्का की रोटी हो गई है रेडी।
मक्का की गर्मा गर्म रोटी, methi vadi की sabji और साथ में हो जाए नींबू की मिर्च तो मज़ा आ जाएगा। नींबू की मिर्च अभी मेरे पास है नहीं, लेकिन इसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ, आप ज़रूर ट्राई करना, देखना और बनाना।
ये रेडी हो गई है हमारी methi vadi, बहुत ही यमी tasty. इसे आप मक्के की रोटी के साथ, पराठों के साथ, जिसके साथ खाना है उसके साथ खाइए, लेकिन इस बात की गारंटी है कि ये आपको बहुत ज्यादा स्वादिष्ट लगने वाली। और अब ये देखिए, ये है आपके लिए। <laughs> जब आप खाएं तो मुझे जरूर बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। तो मैं बोल में इसको सर्व कर लेती हूँ।
सो ये बन गई है हमारी methi vadi, yummy tasty delicious. अगर आपको हमारी methi vadi की और ये जो moong dal vadi आप देख रहे हैं ना, ये घर की बनी हुई है, कैसे बनती है, अगर इसकी वीडियो आपने अभी तक नहीं देखी है ना तो वो इस वीडियो के साथ मैं लिंक भी डाल दूंगी, आप जरूर एक बार देखना कि घर में ये जो moong dal vadi है ना, ये कितनी आसानी से और जल्दी से बन जाती है। तो बाजार की वड़ियां बिल्कुल मत खाइए क्योंकि उसमें कंकड़ वगैरह भी होते हैं ना, तो घर में आप बना सकते हैं और उसके साथ इस तरह की टेस्टी यमी सब्जियां भी ट्राई कर सकते हैं। सो कैसी लगी आपको हमारी रेसिपी? अगर पसंद आई है ना तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लाइक, शेयर और कमेंट भी कीजिएगा मेरी रेसिपीज पे। और मेरा फेसबुक पेज है bhavana choudhary के नाम से, आप फेसबुक पेज को फॉलो कीजिए, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमारी रेसिपी को देखने और पसंद करने के लिए। Thank you so much.